ओए होए, मुंह में पानी आ गई ना दोस्तों। तो ये है Ulta Pulta Burger Pizza. तो ये इसमें आपको burger का भी टेस्ट आएगा और पिज़्ज़े का भी। तो आप चाहते हैं दोनों का मज़ा एक ही वीडियो में लेना, तो बस ये रेसिपी है आप लोगों के लिए ही। तो बस एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए आज का वीडियो मैं शुरू करती हूँ। तो पहले हम स्टफिंग की तैयारी करेंगे। तो पहले हमने इधर ले लिया एक बोल और इसमें डाल देंगे कद्दूकस की हुई आलू। तो आलू को कद्दूकस या मैश कीजिएगा, हाथों की मदद से बस तोड़िएगा नहीं, क्योंकि हमें बिल्कुल एकदम अच्छे से कद्दूकस की हुई आलू का इस्तेमाल करना है। तो ये टोटल हमने छः मीडियम साइज़ के बॉयल आलू का इस्तेमाल किया है और इसमें अब हम डालेंगे कुछ मसाले। पर मसाले डालने से पहले इसमें हम डालेंगे स्वीट कॉर्न। तो ये आप सोच रहे होंगे कि ये स्वीट कॉर्न कैसे है, तो इसको मैंने ग्राइंड किया है। तो हल्का दरदरा सा ग्राइंड ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये करीबन मैंने दो बड़ा चम्मच के करीब लिया है, बस थोड़ा सा ये ज़्यादा ग्राइंड हो गई थी मुझसे। और ये मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने बारीक तरीके से कट किया है। और ये एक मीडियम साइज़ के कैप्सिकम को भी मैंने बिल्कुल बारीक तरीके से कट किया है। और इधर लिया है येलो बेल पेपर, इसको मैंने एक बड़ा चम्मच के करीब लिया है। और अब डालेंगे इसमें pizza के मसाले, जैसे कि ऑरिगेनो, तो ये मैंने लिया है एक छोटा चम्मच के करीब। और अब डालेंगे इसमें चिली फ्लेक्स, तो ये भी मैंने ले लिया है एक छोटा चम्मच के करीब, जिससे पिज़्ज़े का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और सब्जियों को बिल्कुल बारीक तरीके से कट करके लीजिएगा। और इधर हमने लिया है pizza सीजनिंग, तो आप इसके जगह ले सकते हैं मिक्स अप, तो ये भी मैंने ले लिया है एक छोटा चम्मच के करीब। और इधर डाला आधा छोटा चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच के करीब जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच के करीब काश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर और भी ज़्यादा निखर के आए आलू का। और अब डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब इसमें हल्दी पाउडर। और अब इसमें हमें डालना है हरी मिर्च, जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाए, क्योंकि तीखा थोड़ा ना हो आलू तो अच्छा नहीं लगता। तो ये मैंने तीन हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। और अब इसमें हम डालेंगे ब्रेड के क्रम्स। तो ये ब्रेड के क्रम्स मैंने घर पे ही बनाया है, तो जो साइड वाले हिस्से ब्रेड के बचते हैं ना, तो उससे मैं क्रम्स बना के रख लेती हूँ। और अब इसमें हम अच्छे से सभी चीज़ों को मिला लेंगे ब्रेड क्रम्स में। तो चलिए सभी चीज़ों को मिलाते हैं। तो Ulta Pulta Burger Pizza अगर जो आपने कभी नहीं खाया है तो एक बार अपने परिवार को ज़रूर ट्राई करवाइएगा। तो इसमें अच्छे से हमने सभी चीज़ों को मिला लिया और अब डालेंगे इसमें चाट मसाला। तो इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों कि चाट मसाला और नमक, इन दोनों चीज़ों को हमें बिल्कुल लास्ट में डालना है। तो आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें चाट मसाला डाला था और अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और ध्यान रखिएगा नमक हमें पहले नहीं डालना है, जब आप इसे बनाएं तभी नमक का इस्तेमाल करने, वरना आलू में से पानी छोड़ने लगेगा दोस्तों, क्योंकि इसमें कच्ची वाली प्याज और हरी मिर्च और देखें तो सब्जियां हैं, तो ये सब चीज़ें पानी छोड़ने लगेगी। तो इसीलिए जब आप इसमें नमक डाल रहे हो तभी आप इसे बनाकर हटा लीजिएगा, वरना इसमें से पानी छोड़ने लगेगा। तो अच्छे से हमने नमक को मिला लिया और इसे रखेंगे साइड में। और इधर हमने लिया है वाइट वाली ब्रेड। तो आपके पास कोई भी ब्रेड हो, ब्राउन ब्रेड, वाइट ब्रेड, किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैंने चार से पाँच पीस के करीब ले लिया है और अब इसकी हमें करनी है कटिंग। तो एक इस तरीके से कटोरा लेना है छोटे साइज़ का और बस गोल सा हमें कट करना है कुछ इस तरीके से, और बाकी को भी बस इसी तरीके से हमें कट करना है। और जो ये साइड का हिस्सा बच रहा है ना ब्रेड का, तो इसे फेंकिएगा बिल्कुल भी मत, इससे ब्रेड क्रम्स बनाकर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए ब्रेड क्रम्स हमारे आगे काम आएगी। तो इधर हमने सभी ब्रेड को अच्छे से कट करके ले लिया। तो ब्रेड देख लेना थोड़ी सी मोटी लग रही है, तो इसे बेलने की मदद से हल्का सा इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से मैंने बस हल्का सा दो से तीन बार बेलन को चलाया, बस बिल्कुल इतना ही हमें बेलना, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करते हुए जाइएगा और एक Subscribe मेरे चैनल को ज़रूर कीजिएगा। तो इधर हमने देखिए सभी ब्रेड को अच्छे से बेलन की मदद से हल्का सा पतला कर लिया। तो बस हल्का ही करना है, ज़्यादा इसे हमें पतला नहीं करना है। तो ये हमने लिया है एक ब्रेड के पीस और इसमें अच्छे से हमें लगाना है pizza सॉस। तो आप pizza सॉस आपके पास ना हो तो आप इसके जगह शेजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस उसमें एक से दो छोटा चम्मच के करीब डाल दीजिएगा टोमेटो केचप, जिससे टेस्ट वैसे ही आएगा, बस थोड़ा सा का अंतर होगा अगर जो आपके पास pizza सॉस ना हो तो। तो इधर हमने दोनों ब्रेड में अच्छे से देखिए लगा लिया है pizza सॉस और अब एक ब्रेड में अब हमें डालना है चीज़। तो ये हमने लिया है मोज़रेला चीज़, आप चाहे तो कोई भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस चीज़ अच्छे से डालिएगा क्योंकि बच्चों को चीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। तो इधर हमने ले लिया है ब्लैक ऑलिव और ग्रीन वाली ऑलिव। तो आपके पास ऑलिव ना हो तो कोई बात नहीं दोस्तों, बिना ऑलिव के भी आप इसमें थोड़े से चाहे तो इसमें थोड़ी सी बस ग्रीन वाली जो कैप्सिकम रेड वाली होती है ना, वो दोनों को डाल दीजिएगा, तो उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और इधर हमने ले लिया है स्वीट कॉर्न, और स्वीट कॉर्न को भी हमने देखिए अच्छे से लगा लिया। और रेड वाली मेरे पास बेल पेपर थी तो उसको भी मैंने अच्छे से सेट कर लिया। और अब डालेंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स, बस थोड़ी सी ही डालेंगे, अगर जो बच्चों को दे रहे हैं तो बस कम ही डालें, वरना स्किप भी कर सकते हैं। थोड़े से इधर डालेंगे मिक्स अप, या आप कह सकते हैं pizza सीजनिंग, कोई भी आपके पास हो। और इधर हमने डाल दिया थोड़ी सी ऑरिगेनो। अब डालेंगे इसके ऊपर थोड़ी सी चाट मसाला, जिससे जो हमारा चीज़ है वो फीका ना लगे। और डालने के बाद इसे एक ब्रेड से इस तरीके से कवर कर देंगे और अच्छे से हाथों की मदद से थोड़ा सा दबा लेंगे कुछ इस तरीके से, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। तो हमने जो सॉस डाला है ना, जिसकी वजह से ये अच्छे से सेट हो जाएगी। तो इसी तरीके से देखिए हमने सभी ब्रेडों को अच्छे से तैयार कर लिया है। और जो ये ऊपर वाली आप देख रहे हैं ना, ये हल्की सी टूट रही है, तो ये ऊपर नीचे का जो ब्रेड होता है बचा वाला, उसको मैंने इस्तेमाल में लगाया है। तो इसे क्यों फेंकना, तो इसको भी मैंने इस्तेमाल कर लिया है। और इधर देखिए अच्छे से सभी ब्रेड बिल्कुल सेट हो चुकी है और अब डालेंगे आलू के मसाले इसके ऊपर। तो ध्यान से सभी चीज़ों को देखिएगा तो आपके भी उल्टे पुल्टे burger pizza बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। और यकीन कीजिए लंच हो या डिनर हो या नाश्ते में बच्चों को एक दे देंगे ना तो उन्हें तीन से चार घंटे के लिए भूख बिल्कुल भी नहीं लगेगी और एक में ही उनका पेट बिल्कुल अच्छे से भर जाएगा। और बच्चे हो चाहे बड़े, काफ़ी ज़्यादा शौक से खाएंगे। तो देखिए आलू को बिल्कुल अच्छे से हमने लगाया है, बिल्कुल अच्छे से कवर कर लीजिएगा ब्रेड में। तो चलिए उधर हमने कवर कर लिया तो उसे रखते हैं साइड में। और इधर हमने लिया एक बोल और इसमें अब हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर। तो ये हमने लिया है टोटल छः छोटा चम्मच के करीब, और अगर जो बड़े चम्मच से देखें तो ये मैंने लिया है दो बड़ा चम्मच के करीब। और अब डालेंगे इसमें मैदा। तो बस जितना हमने कॉर्नफ्लावर डाला था बस उतना ही हमें मैदा भी डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इससे हमें स्लरी बनानी है, बिल्कुल थिक वाली नहीं, हल्की सी पतली वाली। तो चलिए अब इसमें हमने डाल दिया छः छोटा चम्मच के करीब। और अब डालेंगे इसमें नमक, जिससे ये फीका ना लगे, और थोड़ी सी डाल देंगे चिली फ्लेक्स, जिससे दिखने में काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी सा लगे। बस एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब। और डाला थोड़ी सी फ्रेश कटी हुई धनिया पत्ती। तो इस वक्त मेरा कैमरा थोड़ा सा पॉज हो गया था, इसलिए मैं दिखा नहीं सकी। तो इधर मैंने धनिया पत्ती को बिल्कुल बारीक तरीके से कट करके डाला था और पानी बस थोड़ा थोड़ा डालकर हमें इसका स्लरी बनाना है। बस ध्यान रखें पानी धीरे धीरे हमें थोड़ा थोड़ा सा डालना है, वरना एक बार में डाल देंगे तो ये बिल्कुल पतला हो जाएगा। तो हमें इसका थिकनेस कैसा चाहिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसमें और थोड़ी सी भी पानी लगेगी। तो टोटल मैंने आधे ग्लास से, मीडियम साइज़ के ग्लास से आधा पानी डाला। और देखिए इसकी थिकनेस कुछ इस तरीके का होना चाहिए कि चम्मच से देखिए ये बिल्कुल हटे भी ना और अच्छे से देखिए इस तरीके से ये गिरे भी, कुछ इस तरीके से गिरेगी भी और चम्मच में कोटिंग भी लगी रहेगी। और इधर हमने लिया है ब्रेड के क्रम्स, तो इन दोनों को रख लिया है। और ये जो एक हमारी टिक्की बनी थी ना, तो उसे इस लड़ी में अच्छे से डिप कर देना है। तो ध्यान से इस लड़ी को इसी तरीके से हमें बनाना है। तो देखिए अच्छे से हमने डिप कर लिया है और अब हम ब्रेड क्रम्स में इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। तो चलिए बिल्कुल अच्छे से ब्रेड क्रम्स लगाइएगा, जितने अच्छे से लगाइएगा उतना ज़्यादा क्रंची लगेगा। इसीलिए इसका नाम है दोस्तों Ulta Pulta burger pizza, क्योंकि ये ऊपर से बिल्कुल burger जैसा लगेगा और जब खाएंगे तो बिल्कुल pizza का टेस्ट देगा। परिवार वाले तो यकीन ही नहीं करेंगे कि ये burger है या pizza, तो उन्हें समझ में ही नहीं आएगा कि इसे कहे तो कहे क्या। तो देखिए दोस्तों हमने बिल्कुल अच्छे से इसे सेट कर लिया और आधे घंटे के लिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई है। आप चाहे तो दो से तीन दिन के लिए इसे इस तरीके से रख सकते हैं। और अब इसे हमें फ्राई करना है। तो इधर हमने कढ़ाई में ले लिया है करीबन 300 ग्राम के करीब कुकिंग ऑयल और तेल को बिल्कुल धीमा हमें गर्म करना, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। तो देख रहे हैं ना बबल किस तरीके से आ रहा है, बिल्कुल हल्का सा। तो देखिए मेरी कढ़ाई थोड़ी सी छोटी थी इसीलिए प्रॉब्लम हो रही थी दो डालने में। अगर जो बड़ी हो तो आप दो डालें, वरना आप एक में ही इसे पकाएं, क्योंकि ये ज़्यादा चिपकेगी तो ये टूटने लगेगी। तो इसीलिए ध्यान से इसे हमें पकाना है और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम करके रखना है। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करते जाइएगा और एक Subscribe मेरे चैनल को ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, ये हल्की हल्की सी टूट रही है क्योंकि मेरी कढ़ाई थोड़ी सी छोटी पड़ रही थी और ये टिक्की थोड़ी सी बड़ी थी। तो बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि अगर जो कढ़ाई छोटी हो तो एक ही टिक्की को डालकर पहले फ्राई कीजिएगा, वरना इस तरीके से वो टूटने लगेगी। तो ये लीजिए दोस्तों, बस इसे हमें फ्राई करने में तीन मिनट का समय लगा और ये बिल्कुल अच्छे से देखिए फ्राई होके तैयार हो चुकी है। बिल्कुल क्रंची सा, टेस्टी सा, मुंह में तो मेरे पानी ही आ गया। ओए होए, यकीन मानिए दोस्तों, मेरे किचन में तो इसकी खुशबू काफ़ी ज़्यादा टेस्टी सी आ रही है। एक बार बनाएंगे ना तो परिवार वाले खिंचे हुए आएंगे। तो इधर हमने देखिए कुछ इस तरीके से इसे सर्व कर लिया है और इसे एक बार कट करके भी दिखाती हूँ। तो देखिए कितना सॉफ्ट सा और क्रंची सा बनकर तैयार हुआ है। तो एक बार अंदर से भी आपको अच्छे से इसे ट्राई करवा देती हूँ। तो देखकर अगर जो मुंह में पानी आ रहा है तो बनाइएगा ज़रूर और मुझे कमेंट में भी बताइएगा कि इसकी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। तो देखिए दोस्तों, स्वीट कॉर्न और इसमें आपको कैप्सिकम और ब्लैक ऑलिव सभी चीज़ें बिल्कुल भरपूर मात्रा में दिख रही होगी। चीज़ तो बिल्कुल लपालप है दोस्तों। तो खाइए और मुझे ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।